हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। मुझे उम्मीद है कि आप लोग ठीक होंगे। तो आज हम बात करने वाले हैं typhoid fever के बारे में। दोस्तों, टाइफाइड एक बैक्टीरिया या फिर जीवाणु से होने वाला रोग है जो कि साल्मोनेला टाइफी नामक बैक्टीरिया से होता है। तो इसे हम आम भाषा में एंटरिक फीवर या फिर मियादी बुखार भी बोलते हैं। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जब भी किसी व्यक्ति को typhoid fever हो जाता है तो डॉक्टर उसे कौन-कौन सी मेडिसिन्स यानी कि कौन-कौन सी दवाएं उसको देते हैं ताकि मरीज़ पूरी तरीके से ठीक हो सके। दोस्तों, तो सारी जानकारी के लिए वीडियो में एंड तक बने रहें। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि लेटेस्ट वीडियो आपको मिलती रहे। दोस्तों, तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि जब भी किसी व्यक्ति को typhoid fever हो जाता है तो उस व्यक्ति के अंदर कौन-कौन से symptoms हैं यानी कि कौन-कौन से लक्षण हैं जो कि उसमें दिखाई देने लगते हैं। दोस्तों, तो उसमें पहला symptoms है फीवर यानी कि बुखार। उसको बहुत तेज़ी के साथ बुखार आएगा और इसके साथ हेडेक यानी कि सर दर्द भी होने लगेगा और साथ में वीकनेस यानी कि कमज़ोरी महसूस होने लगेगी और साथ में स्टमक पेन यानी कि पेट दर्द भी होने लगेगा और बॉडी पेन भी हो सकता है यानी कि पूरे शरीर में दर्द बना रहता है और इसके साथ लूज़ मोशन भी हो सकता है। तो इसके symptoms हैं दोस्तों। तो दोस्तों, अगर typhoid का पता लगाना है आपको तो आपको एक test कराना होगा जो कि होता है विडाल टेस्ट। तो इसी test के ज़रिए से हम पता लगा सकते हैं कि व्यक्ति को typhoid हुआ है या फिर नहीं हुआ है। यदि यह test पॉजिटिव आ जाता है तो डॉक्टर मरीज़ का ट्रीटमेंट करना स्टार्ट कर देते हैं दोस्तों। तो देखिए, जो भी मैं आपको दवाएं बताने जा रहा हूँ वो दवाएं आपको ख़ुद से इस्तेमाल नहीं करनी है क्योंकि हर मरीज़ की स्थिति में डोज़ अलग-अलग हो सकती है दोस्तों। तो देखिए, यहाँ पर symptoms के अकॉर्डिंग डॉक्टर दवाएं देते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले डॉक्टर दवा देंगे बैक्टीरिया की यानी कि बैक्टीरिया को किल करने की दवाएं देते हैं और उसके साथ फीवर को ठीक करने के लिए दवाएं देते हैं और हेडेक यानी कि सर दर्द को ठीक करने के लिए दवाएं देते हैं और वीकनेस यानी कि कमज़ोरी को दूर करने के लिए दवाएं देते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर हम ये भी जान लेते हैं कि डॉक्टर कौन-कौन सी दवाएं मरीज़ को देते हैं। तो बैक्टीरिया को किल करने के लिए antibiotics देते हैं जो कि सिप्रोफ्लॉक्सासिन और ओफ्लॉक्सासिन देते हैं और फीवर यानी कि बुखार को ठीक करने के लिए एंटीपायरेटिक दवाएं देते हैं जो कि पैरासीटामोल नाम से आती है। ये बुखार को ठीक करती है और साथ में दर्द को भी ठीक करती है दोस्तों, यानी कि बुखार और दर्द में दोनों में काम करती है। और वीकनेस को ठीक करने के लिए दवाएं देते हैं जो कि मल्टीविटामिन सिरप आते हैं, वो दवाएं देते हैं दोस्तों। तो दोस्तों, typhoid fever में डॉक्टर यही सारी दवाइयाँ मरीज़ को देते हैं ताकि मरीज़ पूरी तरीके से ठीक हो सके। और इनके साथ एंटासिड टेबलेट भी देते हैं क्योंकि antibiotics जो दवाइयाँ होती हैं उनके कुछ साइड इफ़ेक्ट होते हैं, तो उन साइड इफ़ेक्ट को रोकने के लिए एंटासिड टेबलेट भी देते हैं। एंटासिड में ओमीजेट देते हैं और रेंटेक देते हैं दोस्तों।
तो मैं एक चार्ट आपके सामने कर दे रहा हूँ ताकि आप पूरी तरीके से समझ जाएं दोस्तों। antibiotics में सिप्रोफ्लॉक्सासिन और ओफ्लॉक्सासिन और एंटासिड में ओमिजेड और रेंटेक। पेन और फीवर के लिए पैरासीटामोल जो कि दर्द और बुखार दोनों में काम करता है। वीकनेस के लिए मल्टीविटामिन सिरप डॉक्टर देते हैं। तो I hope आपको सारा कुछ समझ में आ गया होगा दोस्तों कि typhoid fever में डॉक्टर कौन-कौन सी दवाएं मरीज़ को देते हैं ताकि मरीज़ पूरी तरीके से ठीक हो सके दोस्तों। तो ये जो मैंने आपको दवा बताया ये आपको ख़ुद से इस्तेमाल आपको नहीं करना है। अगर आपको typhoid fever हुआ है तो आप पहले अपने डॉक्टर से सलाह ले लें और उसी के अकॉर्डिंग अपना ट्रीटमेंट करें दोस्तों। तो ये था हमारा आज का वीडियो। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए ताकि आपके साथ-साथ दूसरे लोग भी फ़ायदा उठा सकें दोस्तों। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you for watching.